हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे दो पोस्टों के बारे में। एक तो फाइनेंस account assistant का पोस्ट है और दूसरा पोस्ट जो है that is sub inspector police post. जो ये दोनों पोस्ट है, बहुत सारे कैंडिडेट्स को कन्फ्यूजन है इन दोनों पोस्ट में कौन सा बेहतरीन पोस्ट है, अच्छा पोस्ट कौन सा है। अगर किसी कैंडिडेट को दोनों नोटिफिकेशन में सिलेक्शन हो गई तो तो कौन सा पोस्ट चूज़ करना चाहिए। दोस्तों अगर हम इन दोनों पोस्ट के बारे में बात करेंगे, ज़्यादा बेनिफिट किस पोस्ट में है, फाइनेंस account assistant पोस्ट अच्छा है या police sub inspector post अच्छा है। पहले हम बात करेंगे लेवल ऑफ पोस्ट। यहाँ पे ये नोटिस आप देख लीजिए, police sub inspector, यहाँ पे देख लीजिए इस पोस्ट की लेवल है लेवल सिक्स सी। अगर हम सैलरी की बात करेंगे that's thirty five thousand seven hundred. Similarly अगर हम बात करेंगे फाइनेंस account assistant की, यहाँ पे ये भी आप देख लीजिए लेवल ऑफ पोस्ट क्या है। जो इस पोस्ट की लेवल है that's level five. अगर हम सैलरी की बात करेंगे that's twenty nine thousand two hundred.
अगर हम अब देखेंगे पोस्ट इन दोनों में से कौन सा अच्छा है,
ये दोनों पोस्ट अच्छे हैं लेकिन कुछ डिफरेंसेस है। अगर हम सब इंस्पेक्टर पोस्ट की बात करेंगे उसमें आपको एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स मिलेंगे, ये एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पोस्ट है तो पे भी इसमें आपको ज़्यादा मिलेगा
As compare to finance account assistant.
दोस्तों फाइनेंस account assistant ये जॉब भी बहुत अच्छी है, कंप्यूटर बेस्ड जॉब है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस फाइनेंशियल बिल्स के साथ आपको इस जॉब में डील होती है, तो ये भी बहुत अच्छी जॉब है। लेकिन अगर हम इस जॉब को कंपेयर करेंगे पुलिस सब इंस्पेक्टर से, इसमें आपको उतना तनख्वाह नहीं मिलेगा, इस पोस्ट में थोड़ा बहुत आपकी सैलरी कम होगी। दोस्तों पुलिस सब इंस्पेक्टर की जॉब बहुत अच्छी जॉब है, अगर आप ये जॉब ईमानदारी के साथ करोगे। दोस्तों अगर किसी कैंडिडेट की सिलेक्शन दोनों पोस्ट में हुई उसके लिए कौन सा डिपार्टमेंट अच्छा रहेगा।
फिर
देखिए हर किसी कैंडिडेट की अपनी अपनी चॉइस होती है। बहुत सारे कैंडिडेट्स होंगे जिनको फाइनेंस account assistant पोस्ट अच्छा लग रहा होगा और बहुत सारे कैंडिडेट्स होंगे जिनको police sub inspector job पसंद है। लेकिन इतना मैं इस वीडियो में आपको कहता हूँ, अगर आपको दोनों पोस्टों में सिलेक्शन हुई, पुलिस सब इंस्पेक्टर में आपको ज़्यादा बेनिफिट्स है, सैलरी भी ज़्यादा है और लेवल ऑफ पोस्ट भी अच्छा है, लेकिन ये जॉब आपको बड़ी ईमानदारी के साथ करनी होगी, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप ये जॉब ईमानदारी के साथ करोगे फिर तो ये जॉब आपके लिए बहुत अच्छी है as comparison to finance account assistant. तो दोस्तों जिन कैंडिडेटों को फाइनेंस account assistant जॉब पसंद है लेकिन उनको लगता है उनकी selection police sub inspector post में भी होगी, तो उन कैंडिडेटों के लिए फाइनेंस account assistant जॉब ठीक रहेगा। दोस्तों चॉइस के आगे कुछ भी नहीं होता है। अगर आपकी चॉइस है फाइनेंस account assistant लेकिन आपको दोनों पोस्टों में सिलेक्शन हुई है फिर तो उन कैंडिडेटों के लिए फाइनेंस account assistant ठीक रहेगा। हाँ, थोड़ा बहुत उसमें सैलरी कम रहेगी, लेकिन आप ज़िंदगी भर उस जॉब में सेटिस्फाई रहोगे। दोस्तों, सब इंस्पेक्टर पोस्ट में अगर बेनिफिट्स थोड़ा बहुत ज़्यादा है, लेकिन इस पोस्ट में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी ज़्यादा होती है। अगर फाइनेंस account assistant पोस्ट में थोड़ा बहुत कम बेनिफिट्स आपको मिलते हैं, लेकिन उसमें काम भी थोड़ा बहुत इजी होता है। दोस्तों, इसके अलावा हर किसी कैंडिडेट को अपनी अपनी चॉइस होती है। को चॉइस होती हो टीचर बनना, किसी को सब इंस्पेक्टर, किसी कैंडिडेट को फाइनेंस account assistant.
है।
चॉइस के आगे कुछ भी नहीं होता है। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में सिर्फ एक ही मकसद था, बेनिफिट्स आपको किस पोस्ट में ज़्यादा मिल जाए, हमें इस वीडियो में डिस्कस करना था।
यही
Thank you दोस्तों, thank you for watching this video, have a nice day.